बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, my name is Aqsa Saeed, welcome back to my YouTube channel. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Teaching techniques में से लास्ट Teaching technique जो कि हमारी कंप्लीट हो गई है, बाकी सारी हमने अपलोड कर दी है। तो इसमें से जो है ये जो है Teaching technique जिसका नाम है competency based learning, जैसा कि नाम से ही जाहिर है competency means competent, okay, competent से निकला है ये। तो ये जो टेक्निक है बेसिकली लर्निंग की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है टीचिंग स्टाइल में, Teaching techniques की बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है। काइंडली आप लोग स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को, बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है। तो competency based learning जो है ये यूज़ की जा सकती है कंजंक्शन में दूसरे मॉडल्स, दूसरे मेथड्स के साथ। Competency based learning जो है ये बेसिकली टीचर्स यूज़ करते हैं लर्नर्स की असेसमेंट्स के लिए और हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट्स के लिए कि वो कंफर्म कर सकें कि लर्नर ने क्या चीज़, क्या वो अचीव किया है जो कि डिज़ायर्ड लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स थे, और क्या वो फिट टू मूव हैं कि उन्हें एडवांस लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी में डाला जाए, क्या वो इतने कॉम्पिटेंट हैं कि वो किसी चीज़ में कम्पीट करके किसी एडवांस लेवल में डिफ़िकल्टी लेवल को अपना सकें और उसमें इम्प्रूवमेंट ला सकें। ठीक है, ये उस मेथड पे बेस करता है। और competency based learning जो है बाय डिफ़ॉल्ट ये पर्सनलाइज्ड है। कोर्स करिकुलम जो है, जो इसमें कोर्स जो जिसका कोर्स करिकुलम होता है वो प्री डिटरमिन नहीं होता, बल्कि ये कंटिन्यूसली एडजस्ट होता रहता है depending on the students performance कि स्टूडेंट किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं और ये उनकी परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। Competency based learning जो है ये सपोर्ट करता है डीप लर्निंग को, जितना डिफ़िकल्ट लेवल होगा उतनी ही अंडरस्टैंडिंग और उनका लेवल जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। लर्नर जो है उनके असेसमेंट मेजर नहीं करती whether the learner has memorized facts but whether they can actually put their knowledge into action. ये चीज़ मैटर करती है कि उन्होंने अपने नॉलेज को किस तरह से एक्चुअली उन्होंने कितना एक्शन में डाला है, उन्होंने नॉलेज को कितना गेन किया है और उसमें से वो काम कितना ले रहे हैं। ये जैसे फॉर एग्जांपल इसकी मिसाल आप यूँ ले सकते हैं कि अगर आप स्टूडेंट्स को एक चैप्टर पढ़ाते हैं, अगर किसी बच्चे ने रीडिंग करके एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, और उसमें से उसे याद पूरी तरह नहीं है, उसके कंसेप्ट पूरे क्लियर नहीं है, जबकि दूसरा बच्चा उसे भी आपने एक ही चैप्टर चैप्टर पढ़ाया है लेकिन उसने हाफ उसमें से जो है पढ़ा है और उसे अच्छे से समझा है, तैयार किया है, लेकिन उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो डीप है। तो वो जिसने हाफ पढ़ा है उसकी जो क्योंकि अंडरस्टैंडिंग उसका जो रीडिंग्स जो है वो उसकी डीप स्टडी थी, तो दैट्स वाई उसका यानी कि उसने एक्शन को ज़्यादा लेके आया है वो, इसलिए उसकी जो स्टडी होगी वो डीप कंसिडर की जाएगी। जबकि जिसने एक बार रीड किया है और उसमें से उसने कुछ गेन नहीं किया तो उसका यानी कि कम फ़ायदा है, उसका ज़्यादा नहीं है। तो ये चीज़ भी competency based learning ऐसे ही है। I hope it's clear to all of you. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।